दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आपके भी पीएफ में आपके फादर का नाम गलत हो गया है, आपके पिता का नाम गलत हो गया है, जिसके कारण अगर आप अपने पीएफ को विड्रॉल नहीं कर पा रहे हो या फिर आप अपने पीएफ में केवाईसी नहीं कर पा रहे हो, या फिर दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि आप अपने पीएफ को ट्रांसफर भी नहीं कर पा रहे हो, तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को जो पूरा जेन्युइन तरीका है अपने पीएफ में अपने father Name को सही करवाने का, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग हैं वो आपको गलत तरीका बता देते हैं, आप फिर परेशान होते रहते हो। तो आज मैं ऐसा आपको कुछ भी नहीं बताने वाला हूं, आपको एकदम जो जेन्युइन तरीका है वो बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने पीएफ में अपने फादर का नाम सही करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके पीएफ में आपके फादर का नाम गलत हो जाता है, अगर आपका एम्प्लॉयर आपके फादर का नाम गलत कर देता है, या फिर दोस्तों अगर आपका पीएफ में पहले तो नाम सही था लेकिन आप अगर बाद में अपने आधार कार्ड में जो है अपने फादर का नाम अपडेट करवा लेते हैं, चेंज करवा लेते हैं, जिसके कारण आपका जो फादर का नाम है आपके पीएफ से आपके आधार कार्ड में मिसमैच हो जाता है, तो उसको सही करवाने के लिए जो जेन्युइन तरीका है उसमें आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपनी कंपनी में जाना है। अगर आप कंपनी में काम कर रहे हो तो ठीक है, अगर आपने कंपनी छोड़ दिया है, किसी दूसरे कंपनी में आप लग गए हो, तो आप उस कंपनी से भी करवा सकते हो। तो आपको सबसे पहले अपनी कंपनी में जाना है। कंपनी में जाने के बाद आपको आपके कंपनी का जो लेटर हेड है, जिस आप जिस एम्प्लॉयर के अंडर में काम करते थे उसका लेटर हेड लेना है और उस लेटर हेड पे आपको ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म प्रिंट करवाना है। पहले क्या होता था दोस्तों कि आप normally joint declaration form print करवा लेते थे और उसको आप भर के जमा कर सकते थे तो हो जाता था। लेकिन दोस्तों अब जो है पीएफ ने अपडेट कर दिया है, अब आपको अपने कंपनी के लेटर हेड पे अपना ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म जो है प्रिंट करवाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको उस ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को भरना है, आपके फादर का नाम क्या गलत है क्या सही है उसको सही से भरना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपकी जो भी कंपनी है, आपका जो भी एम्प्लॉयर है, उससे आपको उस पर मोहर और सिग्नेचर करवाना है, अच्छे से करवाना है, आपको कोई भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि दोस्तों वैसे ही पीएफ का काम स्लो होता है, बहुत ज्यादा परेशानी होती है और आप अगर थोड़ा सा भी गलती करते हो उसमें तो उसके कारण आपका फॉर्म भी रिजेक्ट किया जा सकता है। अब दोस्तों वो फॉर्म भरने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपने आधार कार्ड की कलर कॉपी एक करवानी है, आपको अपने एक पैन कार्ड की कलर कॉपी करवानी है। साथ में ही दोस्तों अगर आपके पास कोई दूसरा भी प्रूफ है, जैसे कि आपका डीओबी सर्टिफिकेट या फिर आपके पास टेंथ या ट्वेल्थ क्लास की कोई सर्टिफिकेट है जिसमें आपके फादर का नेम सही मेंशन है, गलत नहीं होना चाहिए, सही मेंशन है, तो आपको उस डॉक्यूमेंट के भी जो भी आपके पास प्रूफ के तौर पे है उसको आपको कलर कॉपी करना है और उस ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म के साथ आपको अटैच करना है सबको। और उसके बाद आपका जो भी रीजनल पीएफ ऑफिस है, मतलब कि जो भी आपका पीएफ ऑफिस है वहां पे आप उसको कुरियर भी कर सकते हो या फिर खुद से भी ले जाके जमा कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों इसके बाद क्या होता है, अगर आप कुरियर करते हो तो कुरियर में टाइम लग सकता है, तो आपको ज्यादा से ज्यादा कोशिश करना है कि आपका जो भी रीजनल ऑफिस है वहां पे आप खुद से जाएं फिजिकली और उस फॉर्म को आप जमा करवा के आए, मतलब कि आपका जो भी पीएफ ऑफिस है वहां पे जाएं और आप अपना खुद से उस ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को जमा कर दें। और हाँ दोस्तों, आपको इस बात का जरूर से जरूर ध्यान रखना है कि जो भी डॉक्यूमेंट आप साथ में अटैच करके लगा रहे हो वो क्लियरली विजिबल होना चाहिए, मतलब कि उसमें सब कुछ विजिबल क्लियरली देखना चाहिए। और दोस्तों आपको एक और गलती नहीं करनी है, कई लोग ऐसे होते हैं जो पढ़े लिखे नहीं होते हैं, मतलब कि उनके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं होता है या फिर उनके पास डीओबी सर्टिफिकेट भी नहीं होता है, तो क्या करते हैं किसी बाहर दुकान से, साइबर कैफे से गलत तरीके से उस पर जो है एडिट करवा लेते हैं और उसके बाद वो सोचते हैं कि इससे हमारा पीएफ जो है, इसमें हमारे PF में father name update हो जाएगा या फिर जो भी गलत है वो अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ऐसी कोई भी गलती नहीं करनी है, क्योंकि पीएफ ऑफिस के पास वेरिफिकेशन होता है, वो पता कर लेते हैं कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट है वो डिटेल सही है कि गलत है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने PF में अपने फादर का नाम सही करवा सकते हो। जो भी ये जेन्युइन तरीका था पूरा मैंने आपको बता दिया है और इसके कोई भी दूसरा तरीका नहीं है। अगर आपको कोई ये कहता है कि मेरे को दो हजार रुपए दे दो, चार हजार रुपए दे दो, पांच हजार दे दो, मैं करवा दूंगा, तो आपको ऐसे किसी भी झांसे में नहीं फंसना है, आपके पैसे भी बर्बाद हो सकते हैं और आपका जो डिटेल है वो भी सही नहीं होगा। तो दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप सभी को समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको अपने PF में अपने फादर का नाम सही करवाना है। आप अगर अपनी कोई और डिटेल भी अपडेट करवाना चाहते हो, जैसे कि आपका नाम या डेट ऑफ बर्थ, तो उसका भी लगभग लगभग सेम प्रोसेस ही होता है, आप वो भी ऐसे ही अपडेट करवा सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी मैं आपको ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो देता रहूंगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आती या फिर PF से रिलेटेड आपको कोई परेशानी आती है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने की जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।